क्वेश्चन सिक्स जो कि एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और ये R.D.SHARMA का फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, आरडी का फोर्टीन्थ क्वेश्चन है। क्योंकि आरडी में जब आएगा तो फिर यही क्वेश्चन आएगा, तो वहां भी कहा जाएगा एनसीईआरटी का सिक्स है और आरडी का फोर्टीन है। ठीक है, देखिए अब मैं समझा नहीं रहा हूं। स्टेप वन क्या करते हैं, n is equal to one लेते हैं, यानी कि एक स्टेप, पहला स्टेप, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन इंटू टू बोले तो टू। फिर क्या करेंगे, आर एच एस लेंगे और एन को वन रखेंगे तो आएगा one, one plus one, one plus two upon three. तो one into one plus two three, one plus one two, one plus two three upon three is equal to three cut गया, टू आ गया। तो आपने क्या लिखा, L H S is equal to R H S, so given statement is true for n is equal to one. ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट होता है ना। स्टेप टू में हम क्या करते हैं, स्टेप टू में हमने कहा कि वी एज्यूम दैट कि for n is equal to k this statement is true. ये लिखेंगे आप, हम लिख नहीं रहे हैं। एन को के रखो, यानी एन को के मतलब यहाँ मत के रख दीजिएगा, पूरे टर्म लिखिएगा, के तक ले जाइए। तो आएगा one into two plus two into three plus so on plus k into k plus one is equal to, यहाँ क्या आएगा, यहाँ लिखे देना नीचे k, k plus one, k plus two upon three. ये सेकेंड इक्वेशन हो गया। थर्ड स्टेप जो कि यही दिक्कत क्रिएट करता है, for n is equal to step three, for n is equal to k plus one, L H S में एन को के प्लस वन रख दीजिएगा। तरीका हमने क्या बताया था, देखो ध्यान से, एन को के प्लस वन लिखेंगे तो आएगा one into two plus two into three, देखो एंड सो ऑन। यहाँ लास्ट में आपने एन को के प्लस वन लिखा। अब ये स्टेप फिर समझने की कोशिश करिएगा, एन को के प्लस वन लिखेंगे तो यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा के प्लस वन, और ये इससे एक ज़्यादा है तो ये के प्लस टू हो जाएगा। अब इसके पहले का स्टेप पहचानिए, देखिए वन, ये पहला स्टेप वन, ये पहला स्टेप टू, इसके बाद पहला स्टेप थ्री, ये पहला स्टेप के प्लस वन। तो इसके पहले आएंगे तो एक कम हो जाएगा, तो के प्लस वन जब पहले आएगा तो के हो जाएगा एक कम, और फिर इसका एक कम कर दोगे के प्लस वन हो जाएगा। देखो नाइन्टी परसेंट क्या हंड्रेड परसेंट आना तो यही है आपका, इसके पहले के सब यही आना है तो आना है, लेकिन फिर भी आपको जानकारी होनी चाहिए। Using equation two, using equation two, ये फोर्सिंग नहीं है कि यू, ये अब ये फोर लिखा और सिंग का है लिखा, मैं यूजिंग बोल भी रहा हूँ इसीलिए। तो वन से लेकर के पहले स्टेप से लेकर के यहाँ तक क्या लिखेंगे, यहाँ तक ये छोटी सी वैल्यू लिखेंगे। क्या है ये, k, k plus one, k plus two upon three plus यहाँ क्या आएगा, k plus one into k plus two. अब देखो ध्यान से, अगर मैं राइट हैंड साइड में, चूंकि आर एच एस लेके आना है ना, अगर राइट हैंड साइड में मैं n को k प्लस वन लिखता तो ये k प्लस वन हो जाता, ये उससे एक ज़्यादा है k प्लस टू हो जाता, वो उससे एक ज़्यादा है k प्लस थ्री हो जाता है, यही आना चाहिए। अब देखो अगले स्टेप पे हम क्या करेंगे, ये स्टेप आपने लिख लिया, अब हम यहाँ थ्री एलसीएम लेंगे और ये हट जाएगा, ये पूरे में थ्री एलसीएम हो जाएगा और ये थ्री मल्टीप्लाई में आ जाएगा। ये नहीं कहना कहाँ से आया, ये आप जानते हैं, ठीक है। अरे राइटिंग बड़ी गंदी है, क्या बताएं। थ्री एलसीएम ले लिया हमने, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कर लिया जाए। ये R.D.SHarma का फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, ठीक है। तो जब R.D.SHarma डिस्कस की जाएगी तो फिर वहाँ बताया जाएगा, ध्यान रखिएगा। देखिए ऊपर देखिए k plus one k plus two common है, तो हमने k प्लस वन कॉमन ले लिया और k प्लस टू कॉमन ले लिया। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ से k बचेगा, यहाँ से थ्री बचेगा, k प्लस थ्री बचा अपान थ्री बचा। अगर मैं n को k प्लस वन लिखता तो यही तो स्टेटमेंट आता, is equal to right hand side, वही घिसा पिटा statement. So this statement is true for n is equal to k plus one also, so it is true for all the values of n। समझ में आया?